नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है HDV News पर। इस वक्त की एक बड़ी खबर आ रही है BJP हेडक्वार्टर से। जी हां, Congress पार्टी को दरअसल बड़ा झटका लगा है। आइए कैसे आपको बताते हैं। दरअसल भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए हैं Congress के दिग्गज नेता AK Antony के बेटे Anil Antony. जी हां, AK Antony पूर्व रक्षा मंत्री, उनके बेटे Anil Antony BJP में शामिल हो चुके हैं। Congress छोड़ने के करीब दो महीने बाद पूर्व केंद्रीय रक्षा मंत्री AK Antony के बेटे Anil Antony ने आखिरकार भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने का फैसला किया और अब आधिकारिक तौर पर BJP में शामिल भी हो चुके हैं। दरअसल Congress के दिग्गज नेता और पूर्व रक्षा मंत्री AK Antony के बेटे Anil Antony ने गुरुवार यानी कि 6 अप्रैल को भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने का फैसला किया। BJP के स्थापना दिवस के दिन केरल Congress की सोशल मीडिया टीम के पूर्व संयोजक Anil Antony ने delhi में केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल, वी मुरलीधरन, केरल BJP अध्यक्ष के सुरेंद्रन की मौजूदगी में भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा है। इस दौरान अगर बात की जाए तो Anil Antony ने कहा कि एक भारतीय युवा होने के नाते मुझे ऐसा लगता है कि ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये मेरी जिम्मेदारी है और ये मेरा कर्तव्य है कि मैं प्रधानमंत्री narendra modi के राष्ट्र निर्माण और राष्ट्रीय एकता के दृष्टिकोण में अपना महत्वपूर्ण योगदान दूं। वहीं Anil Antony ने भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने के बाद Congress पार्टी और उसके नेतृत्व पर भी तीखा हमला किया है। जी हां, बड़े सवाल उठाए हैं Congress पार्टी पर। Anil Antony ने कहा कि Congress पार्टी में सिर्फ चाटुकारिता चलती है और सभी लोग देश के लिए काम करने की बजाय सिर्फ एक परिवार के लिए यहां पर काम करते हैं। तो यहां पर बड़ा हमला Anil Antony की तरफ से लगातार जो भी यहां पर Congress पार्टी का दामन छोड़ करके दूसरी पार्टी में जाते हैं, अपनी पार्टी बनाता है, जैसे गुलाम नबी आजाद हो या फिर अभी ये Anil Antony, वो बार-बार एक परिवार का जिक्र जरूर करते हैं और जो यहां पर Congress पार्टी छोड़ करके बड़े नेता आते हैं, कहीं ना कहीं इसके पीछे कारण वही परिवार होता है कि केवल उस परिवार की चाटुकारिता में सभी लोग लगे हुए हैं। और यही कहा Anil Antony ने कि देश का काम करने के बजाय ये जो लोग हैं, ये Anil Antony ने जो कहा कि देश का काम करने के बजाय ये केवल और केवल Congress पार्टी में जो एक परिवार है, सब जानते हैं गांधी परिवार की बात यहां पर की जा रही है प्रत्यक्ष रूप से कि गांधी परिवार की चाटुकारी करने का काम वहां पर होता है। और दिलचस्प बात यह है कि Anil Antony जिस गांधी परिवार पर तीखा हमला कर रहे हैं, Anil Antony के पिता AK Antony की गिनती सबसे भरोसेमंद और करीबी नेताओं में होती है, गांधी परिवार के सबसे भरोसेमंद और सबसे करीबी नेताओं में। और Anil Antony ये सब बातें कर रहे हैं। Anil Antony से जब पत्रकारों ने यह सवाल पूछा कि क्या उन्होंने भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने से पहले अपने पिता AK Antony से किसी तरह की सलाह ली थी, तो इस पर अनिल Antony ने कहा कि ये किसी पर्सनैलिटी से जुड़ा मसला नहीं है, मैंने ये फैसला वैचारिक मतभेद की वजह से लिया है। वहीं आगे उन्होंने कहा कि मुझे पूरा भरोसा है कि मैंने सही कदम उठाया है, मैंने पार्टी भले ही बदल ली हो, लेकिन अपने पिता के प्रति मेरा सम्मान जो है वो पहले की तरह ही बना रहेगा। तो इस चीज को भी उन्होंने आखिरकार जो है क्लियर कर दिया है। दरअसल अनिल Antony ने 2002 के गुजरात दंगों और प्रधानमंत्री narendra modi पर बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री पर विवाद के बाद बीते जनवरी महीने में Congress party छोड़ दी थी और बड़े आरोप Congress party पर लगाए थे उस समय कि दबाव बनाया जा रहा है यहां पर, और उन्होंने उस डॉक्यूमेंट्री को भारतीय संस्थानों के विचारों से अधिक महत्व दिए जाने को खतरनाक चलन बताते हुए कहा था कि इससे देश की संप्रभुता प्रभावित होगी और उन्होंने बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री को भारत के खिलाफ एक पक्षपातपूर्ण जो है यहां पर सोच कहा था। वहीं इस प्रतिक्रिया के बाद उन्हें Congress के भीतर आलोचनाओं का सामना भी करना पड़ रहा था, बार-बार उनकी आलोचना की जा रही थी। इसके बाद उन्होंने पार्टी में अपने जितने भी पद हैं उन सभी पदों से आखिरकार इस्तीफा दे दिया था। अनिल Antony के पिता AK Antony Congress सरकार में केंद्रीय रक्षा मंत्री रहे थे। इसके अलावा अगर बात की जाए तो वह केरल के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं AK Antony, और AK Antony का नाम बड़े नेताओं में, Congress party के बड़े नेताओं में शुमार रहा है। वहीं पार्टी छोड़ने से पहले अनिल Antony केरल में Congress का सोशल मीडिया सेल चलाते थे। भारतीय जनता पार्टी नेता और केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने उनका भारतीय जनता पार्टी में स्वागत करते हुए ये बोला कि अनिल Antony एक बहुआयामी व्यक्तित्व है। जब मैंने अली, अनिल Antony की साख देखी तो मैं बहुत प्रभावित हुआ। उनके विचार प्रधानमंत्री narendra modi के विचारों के समान हैं। ये बड़ी बात कही गई पीयूष गोयल की तरफ से। और आगे कहा कि हमें विश्वास है कि वह बहुत सक्रिय भूमिका निभाते रहेंगे और दक्षिण भारत में भारतीय जनता पार्टी के पदचिन्ह को बढ़ाने में मदद करेंगे। वहीं आगे पीयूष गोयल ने कहा कि अनिल Antony भारतीय जनता पार्टी में इसीलिए शामिल हुए क्योंकि अनिल Antony का यह मानना है कि भारतीय जनता पार्टी देश हित में काम करती है और वह देश के विकास के लिए प्रधानमंत्री narendra modi के विजन पर भरोसा करते हैं। तो यहां पर BJP के लिए भी एक बड़ी सफलता खासतौर पर दक्षिण भारत से आती हुई, वहां पर BJP अपनी पैठ बढ़ाना चाहती है। वहीं इसी बीच Rajdeep Sardesai के एक ट्वीट पर बवाल मच गया है। इसी मुद्दे पर Rajdeep Sardesai ने जो ट्वीट किया उसको लेकर के, दरअसल बाला नाम के एक यूजर ने Rajdeep Sardesai के कुछ ट्वीट्स का स्क्रीनशॉट जो है वो शेयर किया है और तुलना की है आपस में, और कहीं ना कहीं कई सारे सवाल उठाए हैं Rajdeep Sardesai की पत्रकारिता पर। आइए आपको विस्तार पूर्वक बताते हैं क्या हुआ।
दरअसल दो फोटो यहां पर डाले जाते हैं, Rajdeep Sardesai के ट्वीट के स्क्रीनशॉट डाले जाते हैं और कैप्शन उसमें लिखा जाता है कि जब कोई आम आदमी पार्टी में शामिल होता है तो यानी कि बूस्ट, लेकिन जब कोई BJP में शामिल होता है तो वो अवसरवाद। ये है Rajdeep Sardesai की फेमस इनफेमस न्यूट्रल जर्नलिज्म। आइए आपको बताते हैं कि आखिरकार उन ट्वीट्स में ऐसा क्या था। जो पहला फोटो उसमें डाला गया है उसमें एक ट्वीट है, जो पहला ट्वीट है Rajdeep Sardesai का वो किया गया था 16 दिसंबर 2021 को, और उसमें लिखा जाता है Rajdeep Sardesai की तरफ से कि गोवा में अधिक टोइंग और फ्रोइंग, BJP विधायक अलीना सल्दाना ने इस्तीफा दिया, आम आदमी पार्टी में शामिल होने के लिए तैयार हैं। वह इस गोवा विधानसभा चुनाव में पाला बदलने वाली पहली भारतीय जनता पार्टी विधायक हैं। आम आदमी पार्टी को ऐसे समय में बढ़ावा देते हैं जब गैर BJP विपक्ष खंडित लगता है और एकजुट मोर्चा बनाने में असमर्थ है। तो बूस्टर यहां पर बताया था Rajdeep Sardesai ने आम आदमी पार्टी के लिए गोवा विधानसभा चुनाव से पहले, जब BJP की विधायक ने यहां पर जो है पार्टी को छोड़ा था, आई ऑन गोवा करके जो है उस समय हैशटैग चलाया था। वहीं दूसरा ट्वीट है 6 अप्रैल 2023 का, इसमें लिख रहे हैं Rajdeep Sardesai कि दशकों तक AK Antony शायद sonia gandhi के सबसे भरोसेमंद वफादार रहे। अब जैसे ही पिता रिटायर होने जा रहे हैं, रिटायरमेंट में जा रहे हैं, तो उनके बेटे Anil Antony BJP में शामिल हो गए हैं। ये पीढ़ीगत बदलाव है या फिर अवसरवादिता है? इंतजार करना होगा और देखना होगा। बस इस फ्यू मोर और इन क्यू। तो आप सोच सकते हैं कि आखिरकार ये क्यों वायरल हो रहा है इस समय, ये तुलना क्यों की जा रही है कि जहां एक तरफ आम आदमी पार्टी में अगर कोई शामिल होता है तो उसको बूस्टर बताया जाता है आम आदमी पार्टी के लिए, ये तो बूस्ट हो गई आम आदमी पार्टी, देखिए वहां पर। और वहीं दूसरी तरफ उसको विपक्ष की एकजुटता बताया जाता है। और यहां दूसरी तरफ जब BJP में कोई शामिल होता है तो उसके लिए क्या कहा जाता है, यहां पर उसके लिए कहा जाता है कि ये तो अवसरवाद की राजनीति है, ये तो अपॉर्चुनिटी की राजनीति है जो की जा रही है। इसीलिए यहां पर कई सारे सवाल उठ रहे हैं। बहरहाल इस बीच बड़ी खबर यही आई कि BJP के स्थापना दिवस के दिन Congress party के दिग्गज नेता AK Antony के बेटे Anil Antony, जो खुद Congress party में नेता रहे, सोशल मीडिया का काम Kerala में संभाला, जहां पर BJP जो है इतनी ज्यादा वर्चस्व में नहीं है, वहां से अब जो है कहीं ना कहीं शामिल हो चुके हैं BJP में और Congress party पर बड़े आरोप लगाए हैं कि कैसे एक ही परिवार की चाटुकारिता इस पार्टी में की जाती है, देश के लिए कुछ नहीं सोचा जाता। तो लगातार Congress party पर इस तरह के आरोप वो लोग लगा रहे हैं जो खुद Congress party से निकल करके बाहर आ रहे हैं, और कहीं ना कहीं उनके बाहर आने का बड़ा मुख्य कारण भी यही है, वो परिवार के ही इर्द गिर्द सभी कारण घूमते हैं कि उसी परिवार की वजह से उनको बाहर आना पड़ रहा है। बहरहाल अब इसको लेकर आपका क्या कहना है, आपकी क्या राय है जो AK Antony BJP में शामिल हुए हैं, गांधी परिवार पर बड़ा आरोप लगाया गया है, इसको लेकर आपकी जो भी राय हो आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हो और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।